खबर भिवाड़ी से, जहाँ पर अस्पताल में ऑक्सीजन की किल्लत से हुई दो लोगों की मौत के बाद विधायक संदीप यादव का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच गया, जिसको लेकर विधायक आनन फानन में शनिवार देर रात को भिवाड़ी के ऑक्सीजन प्लांट पर पहुँचे। उन्होंने बीड़ा एएन और नायब तहसीलदार को फटकार लगाते हुए कहा कि अगर आज से भिवाड़ी को पूरी ऑक्सीजन नहीं मिली तो दूसरी जगह ऑक्सीजन सप्लाई नहीं होने देंगे। शनिवार को हुई दो लोगों की मौत मामले में लापरवाही बरतने वाले अधिकारियों के खिलाफ मामला भी दर्ज करवाने की बात कही। विधायक ने कहा कि हमारा सौभाग्य है कि हम भिवाड़ी से बाकी जगहों पर ऑक्सीजन सप्लाई देकर कितने लोगों की जान बचा रहे हैं। जयपुर ग्रेटर नगर निगम महापौर डॉक्टर सौम्या गुर्जर ने विश्वकर्मा इंडस्ट्रियल एरिया विद्याधर नगर में मेडिकल ऑक्सीजन औद्योगिक इकाइयों का निरीक्षण किया है और Wilson gas Ajmer air production private limited Shrihari gases का निरीक्षण किया और ऑक्सीजन के उत्पादन खपत की स्थिति की पूरी डिटेल्स ली। इस दौरान उन्होंने पाया कि इस ऑक्सीजन प्लांट्स में डिमांड से कम ऑक्सीजन उत्पाद हो रहा है। आपको बता दें कि प्लांट्स की उत्पादन क्षमता बढ़ाने को लेकर अधिकारियों ने ये जानकारी दी। उन्होंने लिक्विड ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल रही है, ये भी कहा। साथ ही उत्पादन क्षमता प्रभावित होने की बात कही है। तो प्लांट्स के बाहर ऑक्सीजन रिफिल के लिए लोगों की लंबी लंबी कतारें भी देखी गई। तो मेयर डॉक्टर सौम्या गुर्जर ने कहा कि कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण के चलते आज हालात बहुत खराब हैं और ऐसे वक्त में सबको मिलकर एक साथ आना है, लोगों की मदद करनी है। और उदयपुर शहर के निजी और सरकारी अस्पतालों में बने कोविड सेंटर में आगजनी जैसी आशंका को रोकने के लिए नगर निगम के अधिकारियों ने औचक निरीक्षण किया। यहां अस्पताल परिसर में लगे अग्निशमन उपकरणों को चेक किया गया। अधिकारियों ने देखा कि एमबी अस्पताल के सुपर स्पेशलिटी के ऊपर फायर फाइटिंग के उपकरण चलाने की कोई व्यवस्था नहीं है। अग्निशमन यंत्र तो लगे हैं, लेकिन कोई आग से निपटने के लिए तकनीक विशेषज्ञ नहीं है, जिस पर अस्पताल प्रशासन को जल्द ही व्यवस्था ठीक करने के लिए चेताया गया है। अस्पताल से पानी की निकासी सुचारू रूप से हो सके, इसके लिए उपकरणों को भी चेक किया गया है। और हनुमानगढ़ के कलेक्टर नथमल डिटेल और एसपी प्रीति जैन ने जिला मुख्यालय पर करीब आधा दर्जन विवाह स्थलों का औचक निरीक्षण किया। इसी दौरान जिला कलेक्टर ने कई विवाह स्थलों पर ज्यादा प्लेट रखी देखी तो आयोजनकर्ताओं को फटकार लगाई। कहा कि कोरोना के मरीज लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिला अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। बाद में आप ही कहेंगे कि जिला अस्पताल में बेड नहीं मिल पा रहा है, लिहाजा आप सब लोग सरकार की गाइडलाइंस का पालन करें। तो ये सख्ती की गई है जहां पर लगातार पुलिस गश्त कर रही है, जहां जहां पर शादी समारोह है वहां पर जाकर औचक निरीक्षण भी किया जा रहा है कि कितने मेहमान शादी में बुलाए गए हैं। और वहीं अतिरिक्त महानिदेशक सौरभ श्रीवास्तव ने कहा कि सरकार की ओर से 3 मई से 17 मई तक रेड अलर्ट जारी है। एक अनुशासन पखवाड़े में अनुमत गतिविधियों के अतिरिक्त साथ ही साथ आवश्यक रूप से जो सार्वजनिक स्थानों और सड़कों पर घूमने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की बात कही गई है। यह बताया गया कि पखवाड़े के दौरान अनुमत गतिविधियों के समय को नियंत्रण किया जाए, पूरी तरह से कर्फ्यू की घोषणा की गई है। बेवजह जो लोग बाहर घूम रहे हैं उनको क्वारंटाइन किया जाएगा, ये भी कहा गया है। विधि के अनुरूप जुर्माना भी लगाया जाएगा, बाकी कार्रवाइयां भी होंगी। इसीलिए राजस्थान पुलिस की ओर से कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए ये निर्धारित प्रावधानों के तहत कार्रवाइयां भी हो रही हैं। तो ये जयपुर की तस्वीर है जहां पर पुलिस पूरी तरह से सख्त नजर आई। कोरोना गाइडलाइंस का जहां पालन नहीं हुआ उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी हुई। और हनुमानगढ़ की विधानसभा नोहर में प्रशासनिक अधिकारियों ने फ्लैग मार्च निकाला और नोहर पुलिस थाने से शुरू होकर गांधी चौक मैन बाजार सहित कई रास्तों से होते हुए प्रशासन ने फ्लैग मार्च निकाला। इसी दौरान प्रशासन ने कोविड 19 की गाइडलाइंस का पालन करने की अपील की है। चेतावनी दी गई कि जो लोग कोरोना गाइडलाइंस का पालन नहीं करेंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। उपखंड अधिकारी श्वेता कोचर ने सभी लोगों से महामारी में गाइडलाइंस पालन करते हुए प्रशासन का सहयोग करने की अपील की और इस मौके पर उपखंड अधिकारी श्वेता कोचर, तहसीलदार हरिकिशन मीणा, एडिशनल एसपी राजेंद्र मीणा व पुलिस के जवान मौजूद थे। तो ये तस्वीर है हनुमानगढ़ की, जहां पर एक फ्लैग मार्च निकाला गया। पुलिस अधिकारियों की तरफ से पुलिसकर्मी उसमें मौजूद थे और कई ऐसे रास्ते जहां से ये फ्लैग मार्च शुरू हुआ वहां से निकला। और शहर की व्यवस्था क्या है, कितना पालन कोरोना गाइडलाइंस का हो रहा है, ये इसमें सुनिश्चित किया गया। और कई ऐसे लोग जो कि बेवजह बाहर घूमते हुए दिखे उन पर कार्रवाइयां भी हुई है। और बाड़मेर जिले में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सरकार की ओर से घोषित किए गए महामारी रेड अलर्ट अनुशासन पखवाड़े से लागू हो गया है। बाड़मेर और बालोतरा चौक चौराहों पर भी पुलिस की निगरानी शुरू हो गई है और इसी दौरान बेवजह घर से निकलने वालों को पुलिस ने पकड़कर क्वारंटाइन सेंटर में भेजा है। साथ ही बेवजह घूमने वालों के वाहन सीज किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि बाड़मेर जिले में कोरोना संक्रमण के साथ मौतों के आंकड़े भी बढ़ते जा रहे हैं, इसीलिए पुलिस ने अपनी सख्ती दिखानी शुरू कर दी है और बेवजह घूमने वालों को समझाया है, घर में रहें, कोरोना संक्रमण फैलने से रोकें। लगातार पुलिस ये समझाइश लोगों को दे रही है, संदेश दे रही है, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आ जाती हैं जो कि वाकई डराती भी हैं और साथ ही साथ जो कोरोना गाइडलाइंस की जो धज्जियाँ हैं वो भी उठती हैं, लेकिन पुलिस प्रशासन ऐसे लोगों पर कार्रवाई करने के लिए सड़कों पर ही उतरा है। ये आप देखिए, जहां जहां पर लोग दुकानों जिनकी बंद नहीं थी उन दुकानों को बंद करवाया गया और जो लोग बाहर बेवजह घूम रहे थे उनको सीधे क्वारंटाइन सेंटर में ले जाया गया। और खबर धौलपुर से, जहां पर कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण के चलते धौलपुर जिले में रेड अलर्ट जन अनुशासन पखवाड़ा घोषित किया गया है, जिसको लेकर आम लोगों को कोरोना के प्रति जागरूक करने, सतर्कता बरतने और संदेश देने के लिए धौलपुर शहर में एक फ्लैग मार्च हुआ है। फ्लैग मार्च संतर रोड से शुरू हुआ, जो लाल बाजार, सराय गजरा, जगन चौराया, हरदेव नगर होते हुए पुराना शहर पहुंचा और इसी दौरान अधिकारियों ने आम लोगों से कोरोना गाइडलाइंस का पालन करने की अपील की और घरों में ही रहने के लिए लोगों को कहा गया ताकि कोरोना संक्रमण को रोका जा सके। फ्लैग मार्च में धौलपुर जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बचन सिंह मीणा सहित कई पुलिसकर्मी इस दौरान आपको नजर आएंगे। और सरदार शहर में बढ़ते कोरोना के प्रकोप को देखते हुए प्रशासन ने पुलिस थाने से रेलवे स्टेशन तक फ्लैग मार्च निकाला। पुलिस ने लोगों को कोरोना के प्रति जागरूक किया और बेवजह बाहर से जो बाहर निकल रहे थे घरों से उनको समझाइश दी, सलाह दी कि आप घर से बाहर बहुत ज्यादा जरूरी ना हो तो बिल्कुल न निकलें। डीवाईएसपी नरेंद्र शर्मा ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर बहुत खतरनाक साबित हो रही है, ऐसे में बेवजह घर से बाहर न निकलें और राज्य सरकार की जो गाइडलाइंस है उनका पूरी तरह से पालन करें। तो ये फ्लैग मार्च था जिसमें एसडीएम, डीएसपी, विकास अधिकारी, अधिशासी अधिकारी सहित तमाम पुलिस के जवान आपको नजर आएंगे। और महामारी रेड अलर्ट की नई गाइडलाइन जारी होने के बाद जिला कलेक्टर अविचल चतुर्वेदी और पुलिस अधीक्षक कुंवर राष्ट्रीप ने शहर में फ्लैग मार्च निकाला, जहां जिलाधिकारी अविचल चतुर्वेदी ने कहा कि बेवजह बाजारों में घूमने वालों को क्वारंटाइन किया जाएगा और मौके पर ही उनकी कोरोना की जांच भी की जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि बिना मास्क वालों के चालान होंगे, बेवजह बाहर जो लोग घूम रहे हैं उनके वाहन सीज किए जाएंगे। अब जिला प्रशासन को कड़ा रुख अख्तियार करना पड़ रहा है क्योंकि बहुत सी लापरवाहियां कई जगहों पर राजस्थान के अलग-अलग शहरों में देखने को मिल रही है। पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद है। ये सीकर की तस्वीर आप देखिए, जहां पर बेवजह जो लोग बाहर घूम रहे थे उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है और क्वारंटाइन सेंटर जो बाहर घूम रहे हैं लोग उनको लेकर जा रहा है, उसके बाद उनकी जांच हो रही है। तो ये पूरी तरह से कहा जा सकता है कि राजस्थान के कई ऐसे शहर जहां पर पूरी तरह पुलिस प्रशासन अलर्ट है और कोरोना नियमों का पालन किस तरह से करवाना है वो दिख रहा है।
और बीकानेर के खाजूवाला क्षेत्र के कब्रिस्तान एरिया में जिप्सम निकालने की खबर पर सैकड़ों लोग जमा हो गए। तो खाजूवाला क्षेत्र के सामदाहा नौसेरा ग्राम पंचायत में वन विभाग की भूमि पर पिछले तीन चार दिनों से जिप्सम माफियाओं ने रेकी के तौर पर वन विभाग की जमीन में रास्ता तैयार किया, फिर जिप्सम निकालने की तैयारी शुरू कर दी। सूचना मिलते ही सामरदा ग्राम पंचायत के सैकड़ों लोग मौके पर पहुंचे। मौके पर वन विभाग की टीम पहुंची। टीम जिप्सम माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई करने की तैयारी में भी जुटी हुई है। और इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन जनतंत्र टीवी पर खबरें जारी रहेंगी। नमस्कार।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.